हेलो फ्रेंड्स, चैनल में आपका स्वागत है। तो दोस्त कैसे हैं आप लोग? आशा करते हैं अच्छे होंगे। तो देख सकते हैं दोस्त, यह जो आप अभी मेरे सामने देख रहे हैं, यह आप गेस कीजिए कि ये कौन सा जंगल है। कहीं हम लोग अमेजन के वन में तो नहीं आ गए? नहीं नहीं, अमेजन के वन में नहीं है, हम लोग भारत में ही है। और देख सकते हैं कि यह जो वन है, जंगल है, यह बहुत ही घना जंगल है। साथ में यह पहाड़ भी आपको सामने में दिखने को मिलेगा और इसी पहाड़ में आपको और इस जंगल में सबसे बड़ी बात है, अभी पतझड़ का सीज़न चल रहा है, सभी पत्ते झड़ रहे हैं, लेकिन फिर भी आप देख सकते हैं कि यह कितना घना जंगल है। इस जंगल में आप सबसे बड़ी बात है कि आपको दूर दूर तक कोई भी मनुष्य आपको देखने को जल्दी इधर मिलेंगे नहीं। आपको कहीं भी आपको देखने के लिए इधर कोई भी एक आदमी नहीं मिलेगा और जो मिलेंगे बस वही रेलकर्मी आते जाते, कोई आपको ट्रैकमैन के साथी या कोई गाड़ी जब गुजरेगी तो वही आपको देखने को मिलेंगे, बाद बाकी आपको कहीं कुछ देखने को नहीं मिलेगा, कोई आदमी से आपको इसमें भेंट नहीं होगा। और ये तो देख सकते हैं दोस्त, अभी इधर हम आए हुए हैं तो अभी कोई काम है नहीं, कुछ है नहीं, फ्री है तो सोचा कि थोड़ा आप लोग को इस जंगल का दृश्य दिखाऊं। दोस्त अभी दिन का समय है तो देख सकते हैं कितना शांत लग रहा है, लेकिन जैसे जैसे रात होगी इसमें आपको अजीबो गरीब जानवर की आवाज़ सुनाई देते हैं। अजी अजीबो गरीब जानवर आपको देखने को भी मिलेंगे। सबसे ज़्यादा जो इस जंगल में आपको देखने को मिलेगा वह बंदरों का झुंड मिलता है। दिन के समय में, या अब तो गर्मी का सीज़न आ गया, ठंडा के सीज़न में जो अधिकतर बंदर निकल करके रेलवे लाइन पर आके बैठ जाते थे और वो सबसे ज़्यादा इधर देखने को बंदर ही मिलते हैं। और जो और भी जानवर मिलते हैं जैसे कि एलिफेंट, हाथी वगैरह साल में कभी-कभी निकलते हैं, तो उसकी जानकारी तो सभी रेलकर्मी को पहले से दी जाती है। थोड़ा भी कहीं भी पूरा लाइन पे कहीं इधर या कोई भी जंगल के एरिया में अगर हाथी दिखा तो वन विभाग के द्वारा पहले बता दिया जाता है कि हाथी निकला हुआ है, तो उसके अकॉर्डिंग हम लोग को कॉशन दिया जाता है कि उसी के अकॉर्डिंग गाड़ी चलेगी। तो यह दिन का समय देख सकते हैं, साथ में पहाड़ भी है, देख सकते हैं पहाड़ भी सामने में आपका पहाड़ है और लग रहा है जैसे कि नीचे से ऊपर की ओर जा रहा है। यह आपको देखने में थोड़ा अलग लग रहा होगा, लेकिन यहाँ देखने से एकदम जस्ट बगल से जंगल शुरू होता है और देखिए कहाँ तक जंगल जाता है, पूरा पहाड़ पे देख सकते हैं। यही है, यह जंगल है, इसे नयागढ़ का जंगल कहते हैं। यह नयागढ़ का ही जंगल है और ये ऐसा नहीं कि सिर्फ एक साइड है, रेलवे लाइन के दोनों साइड आपको यह जंगल देखने को मिलेगा। इसी में आप देख सकते हैं, बार बार जब मैं इधर से गुजरता हूं तो देखता हूं कि यह एक अलग प्रकार का यह पौधा पता नहीं किस चीज़ का है, लेकिन यह जंगल में सबसे साइड में ही यह पेड़ देखने को मिलता है। इसमें लगता है जैसे अभी कुछ फला हुआ है, जो इसका फल है वो फला हुआ है। जैसे कि बिहार में लोग इसको सोहिजन के जैसे बोलते हैं, वैसा तो पेड़ नहीं है, उसका पत्ता नहीं है, लेकिन फला हुआ है, सेम वही डिजाइन में फला हुआ है। चाहे जिस भी चीज़ का पेड़ हो, अपना यह फल बहुत ही अधिक मात्रा में फला हुआ है। और यह इधर एक महीना से लगभग देखने को मिला है, देख सकते हैं आप लोग भी, एकदम सोहिजन की तरह ही देखने को दिख रहा है कि यह एक एक हाथ का भी है सोहिजन की तरह, लेकिन यह सोहिजन है नहीं। मैं पास में जाकर भी देखा हूँ तो यह सोहिजन है नहीं। देख सकते हैं दोनों साइड एकदम जंगल आपको देखने को मिलेगा। देखिए रेलवे लाइन गुजरती है और इसी के दोनों ओर आपको यह जंगल देखने को मिलेगा। तो दोस्त दिन के समय में तो रेल कर्मचारी इसमें ड्यूटी करते हैं तो आप लोग को बहुत अच्छा लगता होगा, वाह क्या सीन है। लेकिन रात के समय में जब गाड़ियाँ इधर से गुजरती है तो हम लोग जो भी खास के जो रेलवे के जो भी साथी हैं, जो गार्ड लोग खास के हैं, वो जब इधर से गाड़ी निकलती है तो उनका गेट हमेशा बंद रहता है। दोस्त देख सकते हैं यह चार मिनट का वीडियो हो चुका है, लेकिन अभी तक आपको कहीं से भी कोई भी एक आदमी अभी तक आपको कुछ देखने को नहीं मिलेगा। अगर थोड़ा शांत होके अगर अनुभव करेंगे तो यहाँ पर एक अलग टाइप का आवाज़ आपको सुनने को मिलेगा, जो कि नॉर्मल जो जंगल का है, जो चिड़िया एकदम चहचहा रही है और अलग-अलग तरह का आवाज़, जो चिड़िया का आवाज़ है, ऐसा नहीं कि कोई डरावना आवाज़ नहीं आता है, वही है। और जैसे जैसे रात का समय होता है, सोचिए जब रात में यहाँ पर गाड़ी रुकती है तो हम लोग जो भी साथी है, कैसे हम लोग यहाँ इसमें रहते होंगे। लेकिन अब कोई बात नहीं, अब तो ड्यूटी है और आदत है। रात के समय बस वही होता है कि गेट बंद करके हम लोग को रहना पड़ता है। बाद बाकी दोस्त अभी गाड़ी रुकी यहाँ पे, बहुत देर गाड़ी रुकेगी तो सोचे कि थोड़ा नीचे उतरे, तो मन में आया कि थोड़ा यह एक वीडियो बनाते हैं। और वीडियो में ज़्यादा कुछ नहीं दिखाना था, बस यही है जो जंगल तो है, साथ में इस पेड़ को देख के थोड़ा जिज्ञासा हुई कि दिखाते हैं वीडियो के माध्यम से। आप लोग कमेंट करेंगे कि यह किस चीज़ का पौधा आपको देखने से लग रहा है। यहाँ पर दूर दूर तक देखने पर बस यही एक पौधा दिख रहा है जो इस तरह का है, जिसमें कि कुछ फला हुआ दिख रहा है अभी। ठीक है दोस्त, मिलते हैं फिर नए वीडियो में। तब तक के लिए आप लोग इस वीडियो में कमेंट ज़रूर करें कि यह किस चीज़ का पौधा है या यह कौन सा फल फला हुआ है। सोहिजन नहीं है, इसके अलावा अगर आप लोग को जानकारी हो तो आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। और जो भी साथी जंगल जंगल को देख के थोड़ा कैसा फील कर रहे हैं इसके बारे में भी बताया। सामने में आपको पहाड़ भी देखने को मिल रहा है। पहाड़ तो थोड़ा दूर पहाड़ है, ऐसे तो रेलवे लाइन के जस्ट सटा हुआ भी पहाड़ है इधर। तो वो भी किसी वीडियो में किसी दिन गाड़ी रुकेगी तो आपको दिखाएंगे। फ़िलहाल हमारी गाड़ी यहाँ पर दो घंटा से रुकी हुई है, तो सोचा कि थोड़ा एक वीडियो बनाए। और वो भी वीडियो बनाने का मुख्य उद्देश्य था, वो जो पेड़ मैंने देखा वो आपको दिखाना था। इधर बहुत दिन से कोई वीडियो नहीं आ रहा था, तो सोचे कि आप लोग के बीच एक वीडियो के माध्यम से आए। देख सकते हैं दोस्त, रेलवे लाइन से सटा यह जंगल है, यहाँ से शुरू हो जाता है और देख सकते हैं कितना घना जंगल है। वीडियो में आपको यह नॉर्मल लग रहा होगा, लेकिन ये बहुत ही भयानक जंगल है। इसमें हाथी वगैरह जितना भी जानवर है सब इधर से निकलता है। साल में आ, हर महीना में आता ही है, नोटिस आता है कि यह वन विभाग के द्वारा बताया जाता है कि हाथी निकला है, और कभी-कभी हाथी निकला भी है, हम लोग भी देखे हैं ड्यूटी के दरमियान। तो दोस्त देख सकते हैं, यही है नयागढ़ का जंगल। Thank you. कैसा लगा वीडियो कमेंट करें और उस पौधा के बारे में ज़रूर कमेंट करें खासकर। Thank you, मिलते हैं फिर नए वीडियो में।